Hey friends, welcome to all in Vivek study centre. तो पिछले वीडियो में हमने B से पूरे 100 Word meanings को पढ़ा था और आज के इस वीडियो में हम कंप्लीट करने वाले हैं पूरे 300 Word meaning को। तो अगर आपने अभी तक हमारी पिछली वीडियो को नहीं देखा है तो आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। बाकी के जो वीडियो हैं उसको हम इस वीडियो में कंप्लीट कर देंगे। इस वीडियो में पूरे हम 200 Word meaning पढ़ेंगे और पिछले वीडियो में मैंने आपको 100 Word meaning दिए थे। तो चलिए देखते हैं। तो फर्स्ट वर्ड है हमारा बाय। बाय मतलब होता है अलविदा। नेक्स्ट है बीइंग। बीइंग मतलब होता है किया जा रहा है। नेक्स्ट है बिलीव। बिलीव का मतलब होता है धारणा। नेक्स्ट है बिलीव। बिलीव का मतलब होता है मानना, किसी चीज़ को मानना। नेक्स्ट है बेल। बेल का मतलब होता है घंटी। नेक्स्ट वर्ड है बाई। बाई मतलब के द्वारा या द्वारा। नेक्स्ट है बिलोंग। बिलोंग का मतलब होता है संबंधित। नेक्स्ट है बिलोड। बिलोव्ड मतलब होता है जानम, बिलोव्ड। नेक्स्ट है बेलो। बेलो मतलब होता है नीचे। नेक्स्ट वर्ड है बेल्ट। बेल्ट का मतलब होता है कमर बंद। नेक्स्ट है बेंच। बेंच का मतलब बेंच ही होता है। नेक्स्ट वर्ड है बेंड। बेंड मतलब होता है झुकना। नेक्स्ट है बीनीथ। बीनीथ का मतलब होता है नीचे। बेनिफिशियल। बेनिफिशियल मतलब होता है फायदेमंद। नेक्स्ट है बेनिफिट। बेनिफिट का मतलब होता है लाभ। नेक्स्ट है बेट। बेट का मतलब होता है शर्त। नेक्स्ट वर्ड है बूचर। बूचर का मतलब होता है कसाई। नेक्स्ट वर्ड है बायर। बायर मतलब होता है क्रेता। नेक्स्ट बटर। बटर मतलब होता है मक्खन। नेक्स्ट है बाई। बाई मतलब होता है खरीदना। बाई मतलब खरीदना। नेक्स्ट बैटरी। बैटरी मतलब होता है प्रकट करना। नेक्स्ट है बिट। बिट का मतलब होता है पीटना। नेक्स्ट बेटर। बेटर का मतलब होता है बेहतर। नेक्स्ट वर्ड है बटरफ्लाई। बटरफ्लाई मतलब होता है तितली। नेक्स्ट वर्ड है बियॉन्ड। बियॉन्ड मतलब होता है परे। बियॉन्ड, बियॉन्ड मतलब होता है परे। नेक्स्ट है बायस। बायस मतलब होता है पक्षपात। नेक्स्ट वर्ड है बिग। बिग मतलब होता है बड़ा। नेक्स्ट है बाइबल। बाइबल मतलब होता है बाइबल। नेक्स्ट बाईसाइकिल। बाईसाइकिल मतलब होता है साइकिल। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है बिड। बिड मतलब होता है बोली। नेक्स्ट ब्रिंग। ब्रिंग मतलब होता है लाना। नेक्स्ट है बिगर। बिगर का मतलब होता है बड़ा। नेक्स्ट वर्ड है बिगेस्ट। बिगेस्ट मतलब होता है सबसे बड़ा। नेक्स्ट बाइक। बाइक का मतलब बाइक ही होता है। नेक्स्ट है बिकनी।
चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट है बिल। बिल का मतलब बिल ही होता है। नेक्स्ट है बेसिस। बेसिस मतलब आधार। नेक्स्ट वर्ड है बास्केट। बास्केट मतलब होता है टोकरी। नेक्स्ट बिलियन। बिलियन मतलब होता है एक अरब। नेक्स्ट है बटन। बटन, बटन का मतलब बटन ही होता है। नेक्स्ट है बाइंड। बाइंड का मतलब होता है बांध या बांधना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा बायोग्राफी। बायोग्राफी का मतलब होता है जीवनी। नेक्स्ट है बायोलॉजिकल। बायोलॉजिकल मतलब होता है जैविक। नेक्स्ट बायोलॉजी। बायोलॉजी मतलब होता है जीव विज्ञान। नेक्स्ट है बर्ड। बर्ड मतलब होता है चिड़िया या पक्षी। नेक्स्ट है बर्थ। बर्थ का मतलब होता है जन्म। नेक्स्ट बर्थडे। बर्थडे मतलब होता है जन्मदिन। नेक्स्ट है बिस्किट। बिस्किट का मतलब होता है बिस्कुट। नेक्स्ट बिशप। बिशप का मतलब होता है धर्माध्यक्ष। और नेक्स्ट है, और नेक्स्ट है हमारा बिट। बिट मतलब बिट ही होता है। और फ्रेंड्स अगर आपने हमारी ये वीडियो नहीं देखी है जिसमें हमने आई से पूरे 200 Word meaning बताया है, तो इसको देखने के लिए आए उन्हें आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है बाइट। बाइट का मतलब होता है काटना या दांत से काटना। नेक्स्ट बिटर। बिटर का मतलब होता है कड़वा। नेक्स्ट है बिजर्रे। बिजर्रे मतलब होता है विचित्र। नेक्स्ट ब्लैक। ब्लैक मतलब होता है काला या काली। Next black board. Black board का मतलब होता है श्याम पट्ट। नेक्स्ट है ब्लैकमेल। ब्लैकमेल मतलब होता है भया दोहन। नेक्स्ट है ब्लैकमेल। ब्लैकमेलिंग। ब्लैकमेलिंग मतलब होता है भया दोहन करना। नेक्स्ट है बर्न्ट। बर्न्ट मतलब होता है जला हुआ। चलिए देखते हैं नेक्स्ट है ब्लेम। ब्लेम मतलब होता है दोष। नेक्स्ट ब्लैंक। ब्लैंक मतलब होता है रिक्त। नेक्स्ट है ब्लैंकेट। ब्लैंकेट मतलब होता है कंबल। नेक्स्ट है ब्लास्ट। ब्लास्ट मतलब होता है विस्फोट। नेक्स्ट है ब्लीड। ब्लीड मतलब होता है खून बहना। नेक्स्ट है ब्लीडिंग मतलब खून बह रहा होता है। नेक्स्ट है ब्लेंड। ब्लेंड का मतलब होता है मिश्रण। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है ब्लेस। ब्लेस मतलब होता है आशीर्वाद देना। नेक्स्ट है ब्लेसिंग। ब्लेसिंग मतलब होता है आशीर्वाद। नेक्स्ट है ब्लाइंड। ब्लाइंड का मतलब होता है अंधा। नेक्स्ट ब्लिंक। ब्लिंक मतलब होता है झपकी। नेक्स्ट है ब्लॉक। ब्लॉक मतलब होता है खंड। नेक्स्ट है बिजी। बिजी का मतलब होता है व्यस्त।
नेक्स्ट है बिजनेस। बिजनेस मतलब होता है व्यापार। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है बिजनेसमैन या इसे हम बोलेंगे व्यवसायी। नेक्स्ट ब्लड। ब्लड मतलब होता है रक्त या खून। नेक्स्ट ब्लडी। ब्लडी मतलब होता है रक्त रंजीत। नेक्स्ट है ब्लूम। ब्लूम का मतलब होता है फूल का खिलना। नेक्स्ट है बालसम। बालसम मतलब होता है खिलना। नेक्स्ट है ब्लाउज। नेक्स्ट ब्लो। ब्लो मतलब फूंक मारना होता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है ब्लाउन। ब्लाउन मतलब उड़ना। ब्लाउन, ब्लाउन मतलब होता है उड़ा। नेक्स्ट ब्लू। ब्लू मतलब होता है नीला। नेक्स्ट ब्लश। ब्लश का मतलब होता है शर्माना। नेक्स्ट बोर्ड। बोर्ड मतलब होता है मंडल। नेक्स्ट बूस्ट। बूस्ट मतलब होता है डींग। नेक्स्ट बोट। बोट मतलब होता है नाव। नेक्स्ट बॉडी। बॉडी मतलब शरीर या तन। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है बायल। बायल मतलब होता है फोड़ा। नेक्स्ट बायलर। बायलर मतलब बायलर ही होता है। नेक्स्ट बोल्ड। बोल्ड मतलब होता है साहसिक। नेक्स्ट बोल्ट मतलब होता है पेंच। नेक्स्ट है बॉम्ब। बॉम्ब मतलब होता है बम। नेक्स्ट बॉम्बिंग। बॉम्बिंग मतलब होता है बम विस्फोट। नेक्स्ट है बॉन्ड। बॉन्ड मतलब होता है बंधन। नेक्स्ट बोन। बोन मतलब होता है हड्डी। नेक्स्ट है बोनस। बोनस मतलब बोनस ही होता है। नेक्स्ट है बुक। बुक मतलब किताब या पुस्तक। नेक्स्ट बूम। बूम का मतलब होता है उछाल। नेक्स्ट है बूस्ट। बूस्ट मतलब बढ़ावा। नेक्स्ट है बूट। बूट का मतलब बूट होता है। और नेक्स्ट है बूथ। बूथ, ठीक है, बूथ का मतलब बूथ ही होता है। तो यहाँ पर हमने पूरे अपने 200 words कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपको कोई वर्ड गलत लगता है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है बूट्स। बूट्स मतलब होता है जूते। नेक्स्ट बूज। बूज मतलब होता है शराब पीना। नेक्स्ट बॉर्डर। बॉर्डर मतलब होता है सीमा। नेक्स्ट है बोर। बोर मतलब होता है उबा देना। और नेक्स्ट है बोर्ड। बोर्ड मतलब होता है ऊब। नेक्स्ट है बोरिंग। बोरिंग मतलब होता है उबाऊ। नेक्स्ट बॉर्न। बॉर्न मतलब होता है उत्पन्न होने वाली या पैदा होना। नेक्स्ट है बोरो। बोरो का मतलब होता है उधार। नेक्स्ट बॉस। बॉस मतलब होता है मालिक। नेक्स्ट बोथ। बोथ का मतलब होता है दोनों। नेक्स्ट है बॉदर। बॉदर मतलब होता है नाक में दम करना। नेक्स्ट बॉटल। बॉटल मतलब होता है बोतल।
नेक्स्ट है बॉटम। बॉटम का मतलब होता है तल। नेक्स्ट है बाउंस। बाउंस मतलब होता है उछाल। नेक्स्ट बाउंड। बाउंड मतलब होता है सीमा। नेक्स्ट है बाउंड्री। बाउंड्री का मतलब भी होता है सीमा। नेक्स्ट बाउट। बाउट मतलब होता है बार। नेक्स्ट बो। बो मतलब होता है धनुष। नेक्स्ट बाउल। बाउल का मतलब होता है कटोरा। और नेक्स्ट है बॉलिंग। बॉलिंग मतलब होता है गेंदबाजी। नेक्स्ट है बॉक्स। बॉक्स का मतलब होता है डिब्बा। नेक्स्ट बॉक्सिंग। बॉक्सिंग मतलब होता है मुक्केबाजी। नेक्स्ट बॉय। बॉय मतलब लड़का। नेक्स्ट है बॉयफ्रेंड मतलब होता है प्रेमी। नेक्स्ट बर्स्ट। बर्स्ट मतलब होता है विस्फोट। नेक्स्ट है ब्रेसलेट। ब्रेसलेट मतलब होता है कंगन। नेक्स्ट है ब्रैकेट। ब्रैकेट मतलब होता है कोष्टक। नेक्स्ट ब्राग। ब्राग मतलब होता है डींग। नेक्स्ट वर्ड है ब्रेन। ब्रेन मतलब होता है दिमाग। नेक्स्ट है बस्टल। बस्टल मतलब होता है हलचल। नेक्स्ट ब्रेक। ब्रेक मतलब होता है रोकना। नेक्स्ट है ब्रांच। ब्रांच मतलब होता है डाली। नेक्स्ट है बर्गर। बर्गर मतलब बर्गर ही होता है। नेक्स्ट बस। बस का मतलब बस ही होता है। नेक्स्ट है ब्रास। ब्रास मतलब होता है पीतल। नेक्स्ट ब्रेव। ब्रेव मतलब होता है बहादुर। नेक्स्ट है ब्रेड। ब्रेड मतलब होता है रोटी। नेक्स्ट ब्रेथ। ब्रेथ मतलब होता है चौड़ाई। नेक्स्ट है ब्रेक। ब्रेक मतलब होता है टूटना। नेक्स्ट ब्रेक डाउन। ब्रेक डाउन मतलब होता है टूट फूट। नेक्स्ट है ब्रेकफास्ट। ब्रेकफास्ट मतलब होता है सुबह का नाश्ता। नेक्स्ट है ब्रेकिंग। ब्रेकिंग मतलब होता है तोड़ना। नेक्स्ट ब्रेकअप। ब्रेकअप मतलब होता है संबंध विच्छेद। नेक्स्ट है ब्रेस्ट। ब्रेस्ट का मतलब होता है स्तन। नेक्स्ट है ब्रेस्ट फीडिंग। ब्रेस्ट फीडिंग मतलब होता है स्तनपान। नेक्स्ट ब्रेथ। ब्रेथ मतलब होता है सांस। और नेक्स्ट है ब्रीद। ब्रीद मतलब होता है सांस लेना। नेक्स्ट है ब्रीदिंग। ब्रीदिंग मतलब सांस लेने का। ब्रीदिंग मतलब सांस लेने का। नेक्स्ट है ब्रीड। ब्रीड का मतलब होता है नस्ल। और नेक्स्ट है ब्रिज। ब्रिज मतलब होता है समीर। तो फ्रेंड्स, अगर आपने हमारी ये वीडियो नहीं देखी है जिसमें हमने ए टू जेड पूरे थाउजेंड Word meanings को बताया है, तो इसे आप आई बटन पर ऊपर क्लिक करके देख सकते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं।
आगे है ब्राइब, ब्राइब का मतलब होता है घूस। नेक्स्ट है ब्राइबरी, ब्राइबरी मतलब होता है रिश्वतखोरी। नेक्स्ट ब्रिक, ब्रिक मतलब होता है ईंट। नेक्स्ट है ब्राइड, ब्राइड का मतलब होता है दुल्हन। नेक्स्ट ब्रिज, ब्रिज मतलब होता है पुल। नेक्स्ट है ब्रीफ, ब्रीफ तो मतलब होता है संक्षिप्त करें, ब्रीफ मतलब होता है संक्षिप्त। नेक्स्ट है ब्रीफ केस, ब्रीफ केस का मतलब ब्रीफ केस ही होता है। नेक्स्ट है ब्रीफली, ब्रीफली मतलब होता है संक्षिप्त। नेक्स्ट है ब्राइट, ब्राइट का मतलब होता है उज्जवल। नेक्स्ट है ब्रिलियंट, ब्रिलियंट मतलब होता है प्रतिभाशाली। नेक्स्ट ब्रिंग, ब्रिंग मतलब होता है लाना या लाओ। नेक्स्ट ब्रिटिश, ब्रिटिश अंग्रेजों को बोलते हैं। नेक्स्ट ब्राड, ब्राड मतलब होता है व्यापक। नेक्स्ट है ब्रॉडकास्ट, ब्रॉडकास्ट मतलब होता है प्रसारण। नेक्स्ट है ब्रोक, ब्रोक मतलब होता है तोड़ दिया। नेक्स्ट वर्ड है ब्रोकन, ब्रोकन मतलब होता है टूटा हुआ। नेक्स्ट वर्ड है ब्रोकर, ब्रोकर का मतलब होता है दलाल। नेक्स्ट वर्ड है ब्रोंज, ब्रॉन्ज मतलब होता है पीतल। नेक्स्ट ब्रदर, ब्रदर मतलब होता है भाई। नेक्स्ट वर्ड है ब्राउन, ब्राउन मतलब होता है भूरा। नेक्स्ट वर्ड है ब्राउज, ब्राउज का मतलब ब्राउज ही होता है। नेक्स्ट है बट, बट मतलब लेकिन या परंतु। नेक्स्ट ब्रश, ब्रश का मतलब ब्रश ही होता है। नेक्स्ट है बर्टल, बर्टल मतलब होता है क्रूर। नेक्स्ट है बक, बक मतलब होता है हिरन। नेक्स्ट बकेट, बकेट मतलब होता है बाल्टी। नेक्स्ट है बडी, बडी का मतलब होता है साथी। नेक्स्ट बजट, बजट मतलब बजट ही होता है। नेक्स्ट है बफ, बफ का मतलब होता है चमड़ा। नेक्स्ट है बर्न, बर्न मतलब होता है जलाना। नेक्स्ट है बग, बग मतलब होता है कीड़ा। और नेक्स्ट है बिल्ड, बिल्ड का मतलब होता है निर्माण। नेक्स्ट वर्ड है बिल्डर, बिल्डर मतलब होता है निर्माता। नेक्स्ट वर्ड बिल्डिंग, बिल्डिंग मतलब होता है इमारत। नेक्स्ट है बिल्ट, बिल्ट मतलब होता है बनाया। नेक्स्ट बल्ब, बल्ब मतलब बल्ब ही होता है। नेक्स्ट है बल्क, बल्क मतलब होता है थोक। नेक्स्ट है बुल, बुल मतलब होता है सांड। नेक्स्ट बुल डॉग जो होता है एक प्रकार का कुत्ता, उसके हम, अ, प्रजाति को हम बुल डॉग बोलते हैं। नेक्स्ट बुलेट, बुलेट का मतलब गोली। नेक्स्ट वर्ड है बम, बम मतलब चूतड़। नेक्स्ट बम्प, बम्प मतलब होता है टक्कर। नेक्स्ट वर्ड है बम्पर, बम्पर मतलब होता है धमाकेदार। नेक्स्ट है बुंच, बुंच मतलब होता है झुंड या गुच्छा। नेक्स्ट है बंडल, बंडल मतलब भी गुच्छा या समूह होता है। नेक्स्ट है बन्नी, बन्नी मतलब होता है खरगोश। नेक्स्ट है बर्डन, बर्डन मतलब होता है बोझ।
नेक्स्ट बर्गलर, बर्गलर मतलब होता है सेंध मार। और लास्ट वर्ड है बर्निंग, बर्निंग मतलब होता है जलता हुआ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने अपने पूरे 300 वर्ड कंप्लीट कर लिए हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।